Har Har Mahakal. Hey guys, welcome back to my channel. My name is Tarangkachhadiya. आज श्रावण मास का पहला सोमवार है और अभी मैं यूनिवर्सिटी से जा रहा था हमारे घर की ओर, जो हमारी Dormitory है वहाँ पर। और अभी कितने टाइम से वीडियो शूट नहीं किया था, तो मैं सोच रहा था कि जो डॉर्मेट्रीज होती है जहाँ पर स्टूडेंट्स रहते हैं यहाँ Germany में, वो किस टाइप की होती है, तो वो आप सबको मैं दिखा दूँ। तो वीडियो में बने रहिए, मैं आपको सब डिटेल्स देता हूँ। तो फ्रेंड्स, ये जो मेरे पीछे आप बिल्डिंग्स देख रहे हो वो मेरी केमिस्ट्री इंस्टीट्यूट है। अभी यहाँ पर कुछ बिल्डिंग में काम चल रहा है, मैं आपको दिखाता हूँ कि यहाँ पे किस टाइप की यूनिवर्सिटी में बिल्डिंग्स होती है। तो ये अभी हमारी यूनिवर्सिटी की बिल्डिंग में कुछ काम चल रहा है। इसके पीछे हमारी ऑर्गेनिक केमिस्ट्री की इंस्टीट्यूट है और ये गार्डन वगैरह है और यहाँ पर कुछ फिज़िक्स के लेक्चर्स होते हैं और इस तरीके की ग्रीनरी वाली है यहाँ पर हमारी जगह। और फ्रेंड्स, मैं यहाँ पर यूनिवर्सिटी में ऐसे ही त्रिपुंड लगा कर जाता हूँ। हमारी जो इंडियन संस्कृति है उसे हमें नहीं भूलना है, चाहे हम यूएसए में हो या Germany में हो या यूके में हो। और मेरी जो Dormitory है वो केमिस्ट्री इंस्टीट्यूट के बस नज़दीक ही है, एक मिनट में मैं पहुँच जाता हूँ मेरे घर पे। तो आपको दिखाता हूँ कि यहाँ पर एरिया कैसा है पूरा। तो फ्रेंड्स, ऐसे वॉकिंग एरियाज़ पर कार्स जनरली नहीं अलाउड होती है, सब लोग अपने पेट के साथ आते हैं यहाँ पर। और शांति का माहौल है पूरा, देखो आप सुन सकते हो बर्ड्स। और मैंने यहाँ पर देखा है कि जो हमारे इंडियन ट्रीज़ है वैसे टाइप के यहाँ पर कोई ट्रीज़ ही नहीं है। हम जैसे गांव में और सिटीज़ में हमारे घर के आसपास जो वैसे ही पड़ी हुई ज़मीन पर जो प्लांट्स उगते हैं वो उस टाइप के यहाँ पर नहीं होते हैं। मैं आपको दिखाता हूँ। तो आप देख सकते हो यहाँ पर कुछ ऐसे प्लांट्स है, उसमें फ्रूट्स भी आते हैं और ये यहाँ कर यहाँ के मॉल में भी मिलते हैं। तो अभी शाम के बज चुके हैं साढ़े पाँच और लेक्चर ख़त्म होने के बाद हम वहाँ पर स्टडी कर रहे थे। मैं और जो कक्षिल है मेरा फ्रेंड वो भी था साथ में। अभी कक्षिल वहाँ पर है क्योंकि उसे थोड़ा प्रोफेसर का कुछ काम था और मेरा स्टडी हो चुका था, तो मैं अभी निकल गया हूँ घर के लिए। अभी शाम को जाके रसोई भी करनी है, सब काम वगैरह से, तो सोचा पहले ही निकल जाते और हमारा जो काम है उसे भी कंप्लीट करना चाहिए। जैसे हमारे इंडिया में जो बोर के पेड़ होते हैं रास्ते पे, वैसे यहाँ पे सेतुर जो आते हैं ब्लैक कलर के, उसके पेड़ होते हैं। मैं आपको दिखाता हूँ, यहाँ पर ही होगा कहीं पे, मुझे सर्च करने दो। हाँ, मिल गया। देखो ये सेतुर का पेड़ है, ऐसे यहाँ पे सेतुर आते रहते हैं।
तो ऐसे पेड़ यहाँ पे सेतुर के और दूसरे काइंड के होते हैं। आप चाहो तो इसे तोड़ के खा सकते हो, ऐसे कोई आपको कुछ नहीं बोलेगा। अभी तो मैं नहीं वो तोड़ रहा हूँ क्योंकि जनरली वो अच्छी बात नहीं है कि रास्ते पर से कुछ चीज़ हम उठाए किसी की परमिशन के बिना। तो अब मैं पहुँच गया हूँ मेरी Dormitory के पास। ये मेरे पीछे आप देख रहे हो वो जो चिल्ड्रंस होती है उसकी स्कूल है। यहाँ पे मैंने देखा था कि जो छोटे बच्चे हैं उसकी स्कूल है और जस्ट यहाँ पे पार्किंग एरिया है वो। और ये यहाँ पर ये आ गई मेरी डोरमेट्रीज। तो इस Dormitory का नाम है उहरलिच हाबरलैंड हाउस और ऑफ देम ह्यूगल 16। तो मैं आपको पूरा दिखाता हूँ कि यहाँ पर कैसे अंदर जा सकते हैं, कितनी सिक्योरिटीज़ होती है स्टूडेंट्स के लिए। ये यहाँ पर बाहर जो डस्टबिन्स होती है इस काइंड की different plastic bags, bio bags, वो सब उसके लिए डिफरेंट डिफरेंट होती है। यहाँ पर कैट आ गई, बिल्ली ने रास्ता काट लिया। लगता है कि अब वो तीन दिन भूखी रहेगी क्योंकि हमारा रास्ता काटा है उसने। और जनरली यहाँ पर स्टूडेंट्स बाइसिकल्स रखते हैं ऐसे। बिल्ली ने जैसे रास्ता काट लिया है तो हमें तो डरना नहीं है क्योंकि मैं अंधश्रद्धा में बहुत मानता नहीं हूँ। और यहाँ पर मैंने आपको दिखाया कि स्टूडेंट्स जैसे बाहर बाइसिकल्स रखते हैं वो सेफ़ नहीं होती है, क्योंकि यहाँ पर जो बाइसिकल्स के टायर्स होते हैं वो आगे से सिर्फ वन लॉक से ही ओपन हो जाते हैं। तो जनरली नाइट में यहाँ से टायर्स चले जाते हैं और अगर आपने आगे के टायर से लॉक किया होता है तो पीछे की साइड का जो पार्ट्स होता है वो पूरा यहाँ के चोर लेके चले जाते हैं। तो फ्रेंड्स, मेरी जो Dormitory है उसका मंथली rent है 312 यूरोस और जो मेरी रूम है वो 10 बाई 10 मीटर स्क्वायर की ही आती है। और जो किचन होता है वो 9 लोगों के बीच में शेयरिंग होता है और जो बाथरूम है मेरा वो 2 पर्सन के बीच में शेयरिंग है। तो जैसे आप देखो कॉस्ट बहुत ही हाई है, लेकिन जो रूम की फैसिलिटी है वो बहुत ही बेकार टाइप की आप बोल सकते हो। और डिफरेंट डॉर्मेट्रीज़ में डिफरेंट काइंड की facilities होती है। यहाँ पे मेरी इलेक्ट्रिसिटी बिल और जो वाईफाई बिल है वो भी इंक्लूड है। वॉशिंग मशीन का जो बिल होता है वो भी इंक्लूड है मेरे इस बिल में। तो 312 यूरो में आप बोलो तो एवरेज जो facilities होती है वो इंक्लूडेड है। और जनरली अगर आपको स्टूडियो अपार्टमेंट मिले तो वो आपके लिए बेहतर रहेगा, क्योंकि हमारे वहाँ उसमें पर्सनल किचन रहता है और पर्सनल फ्रिज भी आता है उसमें, तो कोई दिक्कत नहीं रहती है। अभी मैं आपको ऊपर जाके दिखाता हूँ कि मुझे कितनी प्रॉब्लम्स आती है यहाँ पे किचन एरियाज़ में, क्योंकि हम जैसे वेजिटेरियंस है वैसे यहाँ पर कौन आपके आसपास आएगा वो आपको नहीं पता होता है। तो जनरली आपको कोऑपरेट करना पड़ता है एक दूसरों के साथ, क्योंकि आप उसे भी कुछ नहीं बोल सकते, क्योंकि वो बाय बोन ही तब से नॉन वेज खाता होता है और बंदे को आप कुछ भी नहीं कह सकते हो, वरना वो कंप्लेन कर देता है हमारे बारे में। ये यहाँ का एंट्रेंस है।
एंट्रेंस के अंदर ही आप देख सकते हो इस काइंड की जो हमारा पोस्ट बॉक्स होता है वो डिफरेंट स्टूडेंट्स के लिए आ, होता है। और यहाँ पर एवरी रूम का जो बेल होता है उसके लिए स्विच होती है ऐसी छोटी। और हमारी पोस्ट बॉक्स कुछ यहाँ पर है, देखते हैं कुछ हो, होता है कि नहीं अंदर। ये टी आर काछड़िया लिखा हुआ है, इसे की लगा के देख लेते हैं। हाँ, कुछ आया तो है अंदर। हम्म, अभी ये कुछ देख लेते हैं क्या है ऊपर जाके। जो एंट्रेंस होता है वहाँ पर भी हमें की लगानी पड़ती है, उसके बिना अंदर हम नहीं एंट्री कर सकते और बाहर का कोई भी पर्सन यहाँ पे एंट्री नहीं कर सकता है। और यहाँ पर कुछ इस काइंड का डिटेल्स वगैरह सब होती है कि कुछ न्यू इवेंट्स आने वाली हो तो। और डिफरेंट डोरमेट्रीज के लिए ये सिस्टम डिफरेंट डिफरेंट्स होती है। अब यहाँ पर ये लिफ्ट है तो लिफ्ट में भी हमें की का यूज़ करना पड़ रहा है, उसके अलावा यहाँ पर लिफ्ट नहीं आएगी। अभी किसी ने लिफ्ट आया ही होगा इसलिए ओपन हो गई। अब यहाँ पर हमारा सिक्स फ्लोर है, पर मैं सोच रहा था कि पहले आपको मैं बेसमेंट दिखा देता हूँ। तो ये बेसमेंट आ गया। बेसमेंट में जाते ही पहले स्विच ऑन करना है। और यहाँ पर होता है, यहाँ पर होती है डिफरेंट रूम्स। Dormitory के बेसमेंट एरियाज़ में बाइसिकल पार्किंग और लॉन्ड्री की रूम्स होती है। मैं आपको दिखाता हूँ वहाँ पर जाकर भी कि कैसी होती है यहाँ की लॉन्ड्री सिस्टम। अभी लॉन्ड्री की रूम पर भी की हमें लगाना पड़ता है। तो मेरी जो Dormitory है वहाँ पर ऐसे two washing machine and two जो ड्रायर्स कहते हैं उस facilities है। जनरली हमें जो डोरमेट्रीज होती है उसकी लॉन्ड्री का एक्सेस करना हो तो वॉशिंग मशीन में दो यूरोस का कॉइन डालना पड़ रहा है। और जो यहाँ का लॉन्ड्री का कॉस्ट है वो ऑलरेडी हमारे जो मंथली पेमेंट है उसमें इंक्लूड है, तो हमें कुछ पेमेंट नहीं करना पड़ता है। जनरली फ्री में हम कर सकते हैं ये। तो ये यहाँ पर सामने ही है बाइसिकल एरिया। तो ऐसे सेफली हम साइकिल हमारी रख सकते हैं। मेरी साइकिल भी यहाँ पर ही मैं रखता हूँ, यहाँ से कोई ले जाने की प्रॉब्लम नहीं रहती है। सब लोगों की, सब जो स्टूडेंट्स होती है उसकी साइकिल्स यहाँ पर सेफ रहती है। तो अभी मैंने आपको बेसमेंट के दर्शन करवा दिए, अब आपको मैं ले जाता हूँ मेरे रूम की ओर।
यहाँ से रूम स्टार्ट होती है और यहाँ पे नौ रूम्स है सराउंडिंग में और बीच में हम नौ लोगों के बीच में ये किचन है। आप देखो कितना बड़ा किचन है, लेकिन जैसे कि मैंने आपको बोला कि फ्रिज में लोग मच्छी रखते हैं, चिकन्स रखते हैं, तो हम उसे कुछ नहीं कह सकते और हमारा स्टफ़ हमें सेफली रखना पड़ता है। अभी मैंने ना मेरा जो थिंग्स है वो मैंने यहाँ पर रखी हुई है और मैं फ्रिज में पूरा हम पार्ट नहीं यूज़ कर सकते, इसमें थोड़ा सा ही जो दो आप कह सकते हो चैनल है वो ही मैंने यूज़ किया हुआ है। और और आपको यहाँ पर सबके साथ मिल के काम करना पड़ता है, वरना नहीं चलता है। और आपको मैं दिखाता हूँ कि कितनी किचन में डर्ट होती है। मैं तीन महीने से कंप्लेन कर रहा हूँ, लेकिन कोई यहाँ का स्टफ ये हटा ही नहीं रहा है। कितना आप बोल सकते हो कि बेकार facilities है यहाँ की। अब ये तो कोऑपरेट करना पड़ेगा। चलो मैं मेरी रूम की ओर आपको ले जाता हूँ। तो ये है मेरी रूम सिक्स ज़ीरो सिक्स। अभी यहाँ पे म्यूल्डिन्स मीन्स जो किचन में बैग्स होती है डस्टबिन की, उसका हमारा बारी है, तो यहाँ पर लगाया हुआ है। ये मेरा नाम है और ये मेरी रूम है। जनरली ना Dormitory में आपको कोई तरीके की टेंशन सिक्योरिटी रिलेटेड नहीं रहती है, क्योंकि यहाँ पर मैंने आपको दिखा है कि लिफ्ट में भी लॉक है, तो आप देख सकते हो कितनी सिक्योरिटी है हमारी, सेफ आप बोल सकते हो हम कितने सेफ है यहाँ पे। तो इस तरीके का मुझे कपबोर्ड दिया हुआ है और ये शेयरिंग एक ये रूम है और ये हमारा वाला रूम है और ये शेयरिंग में हमें टॉयलेट बाथरूम यूज़ करना पड़ रहा है। और जनरली दो लोगों को शेयरिंग में रहना पड़ता है, तो वैसे कोऑपरेट भी यहाँ पर करना पड़ता है। हम नॉइज़ ज़्यादा नहीं कर सकते वरना वो पर्सन आके हमें बोलेगा। तो ऐसा है यहाँ का सब माहौल। वो भी मैं रूम में आपको जाके दिखाता हूँ कि कितनी छोटी सी है ये मेरी रूम। आप देखो अभी जो ये मेरा स्टडी टेबल है और रख देते हैं, और ये मेरा दूसरा मोबाइल है। अब यहाँ पर पड़ा हुआ है सब स्टडी टेबल पर। और जो ये आप देख सकते हो सामान वगैरह यहाँ पर ही मैं रखता हूँ पूरा। और हमारा ये टेंपल है, आप देख सकते हो महादेव हमारे। वैसे तो सब यहाँ पे शांति वाला एरिया है, कोई दिक्कत नहीं है। तो ये आप देख सकते हो इतने में ही मेरी रूम ख़त्म हो गई है, मेरा बेड है। और यहाँ से आप बाहर का व्यू देखो, व्यू अच्छा आता है। तो इस तरीके की यहाँ पर डोरमेट्रीज होती है स्टूडेंट के लिए। आप देख सकते हो कितनी छोटी सी रूम है। अगर आप इंडिया की कंपैरिजन करोगे तो हमेशा आप लो ही फील करोगे, क्योंकि इंडिया में मेरे जो घर है वहाँ पर पर्सनल प्रेयर रूम, पर्सनल मेरी रूम है और यहाँ पर मुझे ten by ten metre square में सब करना पड़ता है।
तो Germany की लाइफ आप बोल सकते हो स्टूडेंट के लिए लिटिल बिट हार्ड है स्टार्टिंग टाइम में, और फ्यूचर की तो हमें पता नहीं कि ज़िंदा रह गए या नहीं, लेकिन अभी तो ऐसे हैरान हो रहे हैं सब। अगर आप भी प्लानिंग कर रहे हो Germany आने का तो प्लीज़ आप सब ये जो वोहनुंग का होता है वो क्लियर करके आना, वरना बहुत ही परेशान हो जाओगे। मेरे चार पांच फ्रेंड्स हैं वो मुझे कॉल्स और मैसेजेस करते हैं कि कुछ बोन सिटी में आपको वोहनुंग का मिले तो हमें बताना, लेकिन यहाँ पर भी बाहर 600-700 रेंट जाता है। और मैं आपको कुछ यहाँ पर आपको दिख रहे होंगे पोस्टर्स जो वेबसाइट के है, उस पर से आप फाइंड कर सकते हो इंडिया में और कांटेक्ट भी कर सकते हो डीलर के साथ। तो आज का वीडियो यहाँ तक ही रखते हैं और कुछ जॉब की जो जॉब वगैरह की जो डिटेल्स होती है उसके बारे में भी मैं वीडियो शूट करूँगा, लेकिन अभी एग्ज़ाम का माहौल चल रहा है इसलिए मेरे पास भी बहुत टाइम नहीं है। ये वीडियो भी मैंने तकरीबन एक महीने के बाद शूट किया है। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर देना, शेयर कर देना और मिलते हैं आपको अगले सोमवार और फ्यूचर में। जय महाकाल, जय ठोठिया बापू। जाते जाते मैं आपको मेरा रिव्यू दे दूं तो मुझे तो Germany बिल्कुल पसंद नहीं आया। शुरुआत में मुझे अच्छा लगता था, लेकिन अभी यहाँ पे हार्ड और डिफ़िकल्टीज़ के वजह से मुझे नहीं अच्छा लग रहा है। ये मेरा व्यू पॉइंट ऑफ व्यू है, सबका पॉइंट ऑफ व्यू अलग अलग होता है। એટલે આવું છે ભાઈ Germanyમાં છે ને હું તો હેરાન થાઉં છું. તમે આવવાનું વિચારતા હો તો પ્લીઝ થોડુંક વિચારીને કરજો. જો ધંધો હોય સુરતમાં અને કાંઈ બીજી સિટીમાં તો ત્યાં રહેજો, ત્યાં શાંતિથી મોજ છે, એવી અહીંયા Germany નથી.